नमस्कार साथियों, मैं हूं ब्रजेश कुमार साहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे जो आपका छत्तीसगढ़ में वन विकास निगम लिमिटेड के अंतर्गत क्षेत्र रक्षक का जो भर्ती भी CG Vyapam द्वारा निकला हुआ है सैंतालीस पदों पे, ठीक ना, उसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे भरेंगे उसके बारे में पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे। वो भी आप मोबाइल में ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे, क्योंकि मैं ये वीडियो मैं मोबाइल में बना रहा हूँ, मतलब मोबाइल में मैं फॉर्म भर रहा हूँ, ठीक ना। मोबाइल या लैपटॉप में आप किसी में भी ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में देखेंगे। तो आप वीडियो पहले शुरू से अंत तक ध्यान से देखिएगा। यदि लास्ट में अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर कीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैं जिस साइट में आया हुआ आया हुआ हूं इस साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को टच करेंगे आप इस साइट में पहुंच जाएंगे, ठीक ना। और इससे संबंधित शैक्षणिक योग्यता, सिलेबस व चयन प्रक्रिया की संबंधित सारी जानकारियों का मैं एक वीडियो बना दिया हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा या आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। ये कल या परसों ही इसका वीडियो बनाया गया है, ठीक ना। उसमें आप पूरी जानकारी पढ़ने के बाद ही फॉर्म फिलअप करें। साथ में यहाँ से भी आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ से आप विभागीय नियम को डाउनलोड कर सकते हैं, व्यापम परीक्षा निर्देश डाउनलोड कर सकते हैं, सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, महत्वपूर्ण सूचनाएं डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से सारे चीज़ आप डाउनलोड कर कर अच्छे से यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आप मोबाइल से कर रहे हैं तो आप इस साइट पर आइएगा। साइट पर आने के बाद यहाँ जो थ्री डॉट आपको दिखेगा, इस थ्री डॉट को क्लिक कीजिएगा आप मोबाइल से हैं तो। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ जो डेस्कटॉप साइट है, देखिए मैंने यहाँ पहले से टच कर रखा है, ठीक ना। यदि आपके में टच नहीं रहेगा तो आपको इसको क्या करना है, टच करना है। जैसे देखिए मैं यहाँ टच अभी हटा दिया, ठीक ना। तो इस प्रकार से आपका जो है लिंक मैं यहाँ से फिर से इसको टच कर देता हूँ। ये देखिए आपको इसको टच करना है, मतलब मोबाइल को डेस्कटॉप साइड में ही आपको रखना है। डेस्कटॉप साइड रखने से आपका मोबाइल में स्क्रीन छोटा होगा और आपको भरने में सुविधा होती है और आसानी होती है। चलिए उसके बाद नीचे हम स्क्रॉल करते हैं। देखिए आपका जो है छोटा हो गया, इसको आप जूम कर सकते हैं मोबाइल से। उसके बाद यहाँ देखिए नौवें नंबर में जो पेज आपका दिया हुआ है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, इसको आपको क्लिक करना है। इसको मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। नया पेज ओपन होगा, इसमें देखिए इसमें जो लिखा हुआ है इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। दिया गया है कि अभी आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं लिया जा रहा है। आपका जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपका डॉक्यूमेंट देखा जाएगा। तो यदि आप कोई भी चीज़ गलत अपलोड करते हैं उसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार रहेंगे। आपका जो है चयन पूरी तरह से निरस्त कर दिया जाएगा। आगे आपका त्रुटि सुधार के लिए तीन दिन का समय दिया जाएगा, लेकिन त्रुटि सुधार का अलग से फीस लगेगा वो भी, और त्रुटि सुधार आपका आवेदन करने की अंतिम तिथि के बाद आपका त्रुटि सुधार का टाइम दिया जाएगा। तो आप जो भी फॉर्म भरेंगे अच्छे से ध्यानपूर्वक भरेंगे। आगे भर्ती नियमों को आपको ध्यान से पढ़ लेना है, उसके बाद ही आपको फॉर्म भरना है। सबसे पहले आपको यहाँ इसको पढ़ना है कि क्या विज्ञापित पद के लिए शैक्षिक अर्हता एवं शारीरिक मापदंड रखते हैं। तो यहाँ आपको एस पे क्लिक करना है यहाँ पे, और आप छत्तीसगढ़ मूल निवासी हैं इसमें भी यहाँ पे क्लिक करना है, क्योंकि छत्तीसगढ़ से बाहर के आदमी इसमें फॉर्म नहीं भर सकते। उसके बाद यहाँ देखिए आपका लिखा हुआ है अपलोड फोटो, उसके बाद अपलोड सिग्नेचर। फोटो का साइज आपका चालीस से साठ के बी के बीच होना चाहिए। यहाँ से देखिए हम फाइल चूज़ करते हैं। जैसे ही आप यहाँ से फाइल चूज़ करेंगे, यहाँ अपने फाइल में जाइए। फाइल में जाने के बाद आप अपना फ़ोटो सिलेक्ट करेंगे, जिसमें भी आपका फ़ोटो होगा वहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ से देखिए मैंने एक फ़ोटो सिलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ आपको अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करना है। यहाँ अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद आपका यस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। यहाँ देखिए जैसे ही आप अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा और इस टाइप से अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ नीचे देखें तो यहाँ आपको नीचे इस सिग्नेचर अपलोड करना है जिसका साइज 20 से 40 के भी होना चाहिए। तो चूज़ फाइल पर हम क्लिक करते हैं। चूज़ फाइल पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ फाइल में जाएंगे। फाइल में जाने के बाद आप अपना सिग्नेचर सिलेक्ट करेंगे। सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आप अपलोड सिग्नेचर पे क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ, फिर यहाँ एस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपका फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। यदि यहाँ अपलोड होने में पाँच से दस सेकेंड का टाइम लगता है तो आपको यहाँ रुक जाना है। उसके बाद आपका खुद ही अपलोड दिखा देगा। उसके बाद देखिए फर्स्ट में आपको कैंडिडेट नेम लिखना है। कैंडिडेट नेम लिखने के बाद यहाँ पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या लिखना है, उसके बाद मैं यहाँ लिख लेता हूँ। ठीक, सबसे पहले आपको कैंडिडेट नेम लिखना है। नेम लिखने के बाद आपको सिलेक्ट रिलेशन टाइप, मतलब यहाँ आप किसका नाम लिखना चाहते हैं। पहले देखिए मैं यहाँ कैंडिडेट का नाम लिख लेता हूँ अपना, ब्रिजेश कुमार साहू। ठीक, यहाँ मैंने अपना नाम लिख लिया। उसके बाद यहाँ सिलेक्ट रिलेशन टाइप, तो यहाँ आप फादर मदर या हस्बैंड किसका भी नाम लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ फादर का नाम लिखूंगा। फादर नेम में यहाँ आप अपना अपने फादर का नाम आपको लिखना है। ये देखिए मैं यहाँ फादर नेम लिख दिया। उसके बाद यहाँ आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। तो डेट ऑफ बर्थ मैं अपना सिलेक्ट कर लेता हूँ तेरह बारह दो हज़ार, तेरह बारह दो हज़ार। उसके बाद यहाँ आपको अपना जेंडर सिलेक्ट करना है। जेंडर यहाँ सिलेक्ट कर ले सकते हैं। जेंडर सिलेक्ट करने के बाद आप किस कैटेगरी से हैं, S T, S C, O B C, creamy layer या नॉन क्रीमी लेयर कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप उसके बाद यहाँ क्या आप भूतपूर्व सैनिक से हैं, तो आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो यस, नहीं तो नो पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद क्या आप दिव्यांग हैं, दिव्यांग हैं तो यस, नहीं तो नो पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपका फीस आ जाएगा। उसके बाद मार्शियल स्टेटस, मतलब आप मैरिड हैं या अनमैरिड, तो अनमैरिड हैं तो अनमैरिड, मतलब आप अविवाहित हैं तो विवाह आपका नहीं हुआ है तो अनमैरिड, विवाह हो गया है तो मैरिड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना एड्रेस डालना है। एड्रेस मैं पूरी तरह से फिल कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ आपको अपना विलेज सेलेक्ट कर लेना है, मतलब आपका एड्रेस डाल लेना है ना, विलेज, पोस्ट ऑफिस, स्टेट, वह आपका डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद यहाँ आपको अपना रीजन सेलेक्ट करना है। हिंदू हैं मतलब शहरी हैं या ग्रामीण, तो ग्रामीण से हैं तो ग्रामीण, रूरल, शहरी से हैं तो शहरी। उसके बाद यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है। मोबाइल नंबर मैं यहाँ लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी भी मैं डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ आपको एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करना है, जहाँ भी आप एग्जाम देना चाहते हैं। ये देखिए आपके पास इतने सारे सेंटर दिए हुए हैं, राजनांदगांव, रायपुर, रायगढ़, महासमुंद, कोरबा, कबीरधाम, कांकेर, जशपुर, जांजगीर चांपा, बस्तर, दुर्ग, धमतरी, दंतेवाड़ा, बीजापुर, बिलासपुर मतलब कोरिया, सरगुजा, अंबिकापुर। तो मैं सरगुजा अंबिकापुर सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ।
उसके बाद यहाँ देखिए डिक्लेरेशन, मैं यहाँ घोषणा करता हूँ मेरे द्वारा आवेदन पत्र में स्वयं का नाम, श्रेणी, वर्ग, शैक्षिक योग्यता, जन्मतिथि, सारी जानकारी मेरे द्वारा दी गई है वो सही है, ठीक ना। तो यहाँ I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपको यहाँ जो कैप्चा कोड लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ फिल करना है। मैं यहाँ फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद जी आर ई ए टी, एक minute, G R E A T, ठीक, यहाँ आपको इस प्रकार से जो भी वहाँ नीचे लिखा है उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक बार अच्छे से आप बैक करके ऊपर नीचे करके फिर से एक बार आप देख लीजिएगा कि आप जो भी जानकारी भरे हैं वो पूरी तरह से सही है। उसके बाद यहाँ आपको सबमिट पे क्लिक करना है। मैं यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है कृपया ध्यान दें, एक बार उपलब्ध कराई गई जानकारी बाद में संशोधित नहीं किया जा सकता, आपको उसके लिए फिर से आवेदन करना होगा। तो इसको आप ध्यान से पहले यहाँ यदि आपका कुछ गलत है तो आप कैंसिल करके फिर से उसको अच्छे से रीड करके सुधार लीजिएगा। उसके बाद यहाँ ओके पे क्लिक कीजिएगा। मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे एक नया पेज लोडिंग लेगा आपका, है ना। आपके नेटवर्क के ऊपर डिपेंड करेगा, कुछ टाइम लगेगा तो आप वहाँ वेट कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ आपका ये आ जाएगा, ठीक ना। इस प्रकार से आपका आवेदन पत्र यहाँ आ जाएगा। यहाँ देखिए आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा, candidate name, father name, date of birth, सारी जानकारियाँ यहाँ आपको मिल जाएगा। सारा जानकारी आप यहाँ से अच्छे से देख लीजिएगा। देखने के बाद यहाँ देखिए यहाँ आप वापस जाकर फिर से अन, भुगतान अनुभाग में जाने से पहले नीचे अपनी प्रविष्टियों की पुष्टि करें और फिर से फॉर्म भरें। यदि आपका कुछ गलत है तो आप फिर से वापस जा सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। पे ऑप्शन पे क्लिक करके आप अभी भुगतान करेंगे। चलिए यहाँ मैं पे पे क्लिक करता हूँ। पे पे यहाँ क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए आपका कुछ पेज लोडिंग लेगा। पेज लोडिंग होने के बाद इस टाइप से आपका नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आप ध्यान से देखिए तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ आ चुका है। अब मेरे को यहाँ क्या करना पड़ेगा, यहाँ देखिए ढाई सौ रुपये का पेमेंट करना है, ठीक ना। पेमेंट का पहला पेमेंट गेटवे दिया हुआ है, उसको क्लिक करने के बाद यहाँ प्रोसीड टू पे में क्लिक करना है। मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ प्रोसीड टू पे में क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए आपके पास कुछ चार्ज काटा जाएगा। यहाँ देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड से एक परसेंट, डेबिट कार्ड से zero point seven five percent, internet banking से भी आप कर सकते हैं, ठीक ना। तो आप डेबिट कार्ड से कीजिएगा, आपका सबसे बेटर रहेगा। उस यहाँ, यहाँ प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए इस टाइप से पेज आपके पास ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद यहाँ देखिए आपके पास यहाँ नेट बैंकिंग देगा और यहाँ कार्ड देगा। तो आपको कार्ड से करना है तो कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही कार्ड पे क्लिक करेंगे यहाँ आपके पास ऑप्शन देगा क्रेडिट कार्ड से करना है कि डेबिट कार्ड से करना है। डेबिट कार्ड से कीजिएगा, आपके पास ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद सिलेक्ट डेबिट कार्ड ऑप्शन आपके पास देगा किस कौन सा कार्ड है आपके पास, तो रुपए कार्ड है तो रुपए कार्ड जो भी कार्ड है उससे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे नो पे क्लिक करना है। पे नो पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास प्लीज़ do not, यहाँ आपको बैक नहीं होना है, जो भी टाइम लगेगा यहाँ आपको वेट करना है, भले कुछ टाइम लगे आपका। उसके बाद कुछ पेज लोडिंग लेगा।
उसके बाद आपके पास इस टाइप से पेज ओपन होगा, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद देखिए अमाउंट आपका दिखा रहा है ओबीसी कैटेगरी का इतना फीस है ढाई सौ रुपये। यहाँ कंफर्म पे आप क्लिक करना है, यहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद फिर से एक पेज लोड लेगा आपका। उसके बाद देखिए यहाँ आपके पास आपको डालना है सारा चीज़। यहाँ आपको डालना है आपका कार्ड नंबर, फिर यहाँ एक्सपायरी डेट डालना है, यहाँ सीवीवी नंबर डालना है। चलिए मैं इस सबको फिल कर देता हूँ। चलिए मैं यहाँ तीनों चीज़ भर लिया हूँ। उसके बाद पे पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप पे पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ नो थैंक्स मतलब सेव आपको कर भी कर सकते हैं। यदि आप खुद के मोबाइल से कर सकते हैं तो अपना एटीएम कार्ड, नहीं तो नहीं भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए आपके पास सर्च होगा। सर्च होने के बाद आपका
उसके बाद यहाँ देखिए अपने को ओटीपी डालना है जो कि मेरे मोबाइल में आया हुआ है। मैं यहाँ ओटीपी आपका डाल लेता हूँ। ओटीपी डालने के बाद यहाँ सबमिट पे मैं क्लिक करता हूँ। सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए सक्सेसफुल हो गया। सक्सेसफुल के बाद यहाँ हमको कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिक बैक होगा आपका। यहाँ देखिए बैक लेने के बाद ये पेज आपका आ चुका है। यहाँ ये देखिए यहाँ आपको बताया जा रहा है। यहाँ नीचे देखिए तो आपका यहाँ पेमेंट गेटवे में ट्रांजैक्शन स्टेटस यहाँ हमारा बताया बताया जाएगा। उसके बाद इसको आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ से प्रिंट पर क्लिक करता हूँ। प्रिंट पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को यहाँ से अपने मोबाइल में प्रिंट कर सेव कर सकते हैं। जब आपका इसमें हो जाएगा नियुक्ति, बाद में इस फॉर्म की आवश्यकता आपको पड़ेगी तो इस फॉर्म को आपको प्रिंट करके अपने मोबाइल में अच्छे से रख लेना है। ज़रूरत पड़ेगी तो इसको आपको निकलवाना भी पड़ेगा। यहाँ देखिए, यहाँ आपको जिस भी नाम से सेव करना है, यहाँ आप कोई भी नाम से सेव कर सकते हैं अपने मोबाइल में। देखिए कोई भी नाम यहाँ लिख के आप अच्छे से सेव कर सकते हैं। यहाँ आपके पास यहाँ इस प्रकार आप जो छत्तीसगढ़ क्षेत्र रक्षक का जो फॉर्म निकला हुआ है, इस फॉर्म को भरकर और इस प्रकार से आप अंतिम रूप में इसको प्रिंट कर अपना एप्लीकेशन स्टेटस पूरा कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन इस प्रकार से आप पूरी तरह से भर सकते हैं। आशा करता हूँ कि सारी जानकारियाँ आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी और आप आप अपने मोबाइल में अच्छे से फॉर्म फिल कर फॉर्म फिल कर सकते हैं, मतलब अच्छे से भर सकते हैं। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।